जय श्री कृष्णा दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दोस्तों, हमारे किचन में, हमारे रसोई घर में ही हमारी सुख समृद्धि बनाने वाली बहुत सारी चीज़ें जो यदि हम छोटा सा छोटे से उपाय करते हैं और बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट। नमक का स्वाद हमारे जीवन में बहुत ही खास होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। खाने में अगर नमक ज़्यादा हो जाए तो नुकसान और कम हो जाए तो नुकसान। साथ ही स्वाद, आप एक बार शक्कर बिना तो खा सकते हैं, शक्कर बिना कुछ चीज़ आपको चल जाएगी, लेकिन नमक बिना बहुत मुश्किल। आप वीक में एक बार भी यदि नमक बिना खाना खाते हैं तो आपको मालूम होगा कैसा लगता है। इसलिए नमक हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इतना ही नहीं, नमक से हमारे घर की सुख समृद्धि भी आप बढ़ा सकते हैं। राहु केतु के अशुभ प्रभाव को भी दूर करने में बहुत ही कारगर माना गया है। नमक के अंदर मौजूद आकर्षण के कारण सकारात्मक ऊर्जा का संचार और इसके उपाय करने से जीवन की कई समस्याओं का अंत होता है। आज मैं अपने वीडियो के माध्यम से आपके साथ यही शेयर करने वाली हूँ कि नमक से आप कैसे अपने घर को सकारात्मक बना सकते हैं, सकारात्मक ऊर्जा ला सकते हैं। आप साबुत नमक, डली वाला जो नमक आता है, बहुत मुश्किल पहले तो यही चलता था, लेकिन आजकल बाजार में, मार्केट में पिसा नमक आ गया, तब से थोड़ा सा इसका महत्व कम हो गया। फिर भी कई लोग कई लोग इसको अपने घर में सकारात्मक ऊर्जा के लिए यूज करते हैं। पूजन पाठ में भी, दीपावली के पूजन में भी कई लोग रखते हैं। इसलिए रखते हैं क्योंकि ये हमारे घर में एक सकारात्मक ऊर्जा लाने का कार्य करता है, माँ लक्ष्मी को आकर्षित करने का कार्य करता है। आप साबुत नमक ले लें, डली वाले नमक को लाल कपड़े में बांधकर यदि अपने घर के मुख्य द्वार पर बांध देते हैं या आप अपने कार्य क्षेत्र के मुख्य द्वार पर भी टांग सकते हैं। इससे नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करती और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। साथ ही यदि डली वाले नमक को यानी खड़े नमक को ही आप लाल रंग के कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रखते हैं, ऐसा करने से जो यदि आपका धन बहुत ही जल्दी समाप्त हो जाता है, बहुत जल्दी खर्च होता है, यानी आपके खर्चे ज़्यादा हैं कमाई से, तो इससे आपके वह कार्य बंद हो जाएगा, आपके खर्चे, अनावश्यक रूप के जो खर्चे हैं आप कम हो जाएंगे और लाभ प्राप्त होने लगेगा। साथ ही शास्त्रों में राहु केतु को छाया ग्रह माना गया है। वास्तुशास्त्र के अनुसार नमक और कांच दोनों का ही संबंध राहु और नकारात्मक ऊर्जा का संबंध केतु से है। ऐसे में सिर्फ कांच की एक कटोरी में नमक भरकर बाथरूम में रख दें। ऐसा करने से राहु व केतु का जो अशुभ प्रभाव होता है उससे मुक्ति मिलती है और सकारात्मक ऊर्जा घर में बनी रहती है, जिससे सुख, शांति और समृद्धि होती है। ध्यान रहे, नमक को आप हर पंद्रह दिन में बदलते रहें। साथ ही घर परिवार के सदस्यों में यदि वाद विवाद बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, झगड़े हो रहे हैं, मतभेद हो रहे हैं, तो पूरे घर में हर रोज पानी में नमक डालकर पोछा लगाएं। ऐसा करने से घर में मौजूद नकारात्मक शक्तियां नष्ट हो जाती है और वातावरण में पवित्रता बढ़ जाती है। इससे परिवार के सदस्यों के बीच आपसी प्रेम भाव बना रहता है और हमेशा एक दूसरे का सहयोग करते हैं। यदि आप रोज नहीं भी कर सकते हैं तो कम से कम मंगलवार को तो आप अवश्य ऐसा करें। आप देखना आपके घर में कितना बदलाव हो जाएगा, घर के लोगों में मतभेद कम होकर और प्यार बढ़ जाएगा। साथ ही अगर परिवार के किसी सदस्य को आपको लग रहा है कि नज़र लग गई है तो एक चुटकी नमक को उसके ऊपर से सात बार उबार लें और नमक को बाहर की तरफ फेंक दें या बहते पानी में डाल दें। ऐसा करने से नज़र दोष दूर हो जाता है। साथ ही किसी व्यक्तिगत बाधा को दूर करने के लिए एक मुट्ठी पिसा हुआ नमक लेकर शाम को अपने सिर पर से बार कर और दरवाजे के बाहर फेंक दें। ऐसा लगातार आप तीन दिन करते हैं तो आपके जो भी आपको अपने अंदर एक नेगेटिविटी लग रही है दूर होती है। नमक सिर्फ इतना ही नहीं, धन संबंधित समस्याओं को दूर करने में भी बहुत काम आता है। कांच के गिलास में आप नमक और पानी मिलाकर घर के उत्तर पूर्व दिशा में रख दें। इसके पीछे एक लाल रंग का बल्ब लगा दें। जब भी पानी सूख जाए तो गिलास को साफ करके फिर दोबारा नमक मिलाकर पानी भरकर रख दें। अब विश्वास नहीं करेंगे, ऐसा करने से धन का प्रभाव बना रहता है और आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। सिर्फ करने की देर है। आप उपाय, कोई भी उपाय सुनते हैं और करते हैं, आप करेंगे उसके बाद मालूम पड़ेगा ये आपके लिए कितना उपयोगी सिद्ध होता है। कई बार देखा गया है कि पति पत्नी के बीच में बहुत ही अनबन होने लगती है। दाम्पत्य जीवन में हमेशा कलह की स्थिति बनी रहती है, बात बात पे झगड़ा होता रहता है। तो आप सेंधा या फिर खड़े नमक का एक टुकड़ा अपने बेडरूम में रख लें और फिर उसको कम से कम एक महीने बाद बदलते रहें। ऐसा करने से आपका जो दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा यदि कुछ उलट पुलट चल भी रहा है, कुछ झगड़ा हो भी रहा है, तो आप में प्रेम भाव बढ़ जाएगा। छोटे छोटे से उपाय हैं लेकिन बहुत ही उपयोगी उपाय हैं, आप अवश्य करके देखें। बहुत ही साधारण चीज, बहुत ही सस्ती चीज, लेकिन आपके लिए कितनी उपयोगी। आप करके देखें श्रद्धा और विश्वास के साथ इन उपायों को, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। यदि मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो अवश्य चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह की अच्छी अच्छी जानकारियाँ इसी चैनल के माध्यम से आपको प्राप्त होती रहती हैं। आप पर और आपके पूरे परिवार पर भोलेनाथ की कृपा हमेशा बनी रहे। ओम नमः शिवाय।